हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और फ्रेंड्स, हम लोग बना रहे थे यहाँ पे ECommerce की वेबसाइट, जिसमें हम लोगों ने काफ़ी वीडियोस कर लिए थे और यहाँ पे प्रोडक्ट्स वगैरह हम लोगों ने दिखा दिए थे। तो अभी तक हमारे इस प्लेलिस्ट को नहीं एक्सेस किया तो आप जाके इसको एक्सेस करिए और देखिए, ये बहुत ही मज़ेदार प्लेलिस्ट है। अगर आप इसमें देखेंगे तो आप बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखेंगे, साथ ही साथ यहाँ पे प्रोजेक्ट बनाना भी सीख जाएंगे। इस वीडियो में हम लोग एक मॉड्यूल स्टार्ट करेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है। अभी तक हम लोगों ने सारी चीज़ें बना ली थी, ये सारी चीज़ें डेटाबेस से आ रही थी। इस वीडियो से हम लोग क्या करेंगे, कार्ड बनाना यहाँ से स्टार्ट करेंगे, कार्ड, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक कर पाएँ और हमारा यहाँ पे कार्ड की क्वांटिटी बढ़ती जाए और फिर हम लोग क्लिक करके कार्ड को यहाँ से देख पाएँ। ये सारा हमारा मिशन रहेगा, कैसे हम लोग कार्ड बनाते हैं। जैसे आप लोग बाकी वेबसाइट्स पे देखते हो, जैसे अगर मैं यहाँ पे चलूँ फ्लिपकार्ट ओपन करूँ तो फ्लिपकार्ट फ्लिपकार्ट अगर मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ, सो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे कार्ड का एक ऑप्शन है, ठीक है। आप देखोगे तो इसको मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, ये ये बेसिकली कार्ड का ऑप्शन है। जैसा ही जैसे आप यहाँ पे एलिमेंट आइटम को पिक करते जाते हो, कार्ड में ऐड होते ऐड होते जाते हैं और साथ ही साथ में कितनी क्वांटिटीज़ में आपने पिक किया और क्वांटिटी में कैलकुलेट करके प्राइस दिखाना है, सारी चीज़ें कैलकुलेट होती जाती हैं। यही हम लोग कोशिश करेंगे बनाने के लिए कि हम लोग अपने वेबसाइट में ये कार्ड वाला मॉड्यूल कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले कार्ड वाला मॉड्यूल बनाने से पहले, स्टार्ट करने से पहले हम लोग को कुछ कॉन्सेप्ट समझना सम, समझना पड़ेगा। चलिए हम लोग क्या करते हैं, पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं और कैसे कैसे कार्ड को हम लोग ऐड कर सकते हैं, ये सारी चीज़ समझते हैं। सो फ्रेंड्स, क्वेश्चन आता है how to build a card, ठीक है। कार्ड बेसिकली ऐसे होगा, कुछ आइकन होगा और हमारे पास यहाँ पे जो फोर लिखा है ये बेसिकली हमारी एक क्वांटिटी होगी, ये फोर क्वांटिटी होगी। जैसे जैसे आप कार्ड में आइटम सेट करते जाओगे ये क्वांटिटी बढ़ती जाएगी। ये फोर जस्ट मैंने एग्जांपल लिया है, ठीक है। तो कार्ड कैसे बिल्ड करेंगे? कार्ड बेसिकली दो तरीके से हम लोग बिल्ड बिल्ड कर सकते हैं। There are two ways to manage a card. Card को मैनेज करने के दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका है वो है हम लोग कार्ड को क्लाइंट साइड पे मैनेज कर सकते हैं। क्लाइंट साइड मतलब अपने ब्राउजर पे मैनेज कर सकते हैं। कैसे मैनेज करेंगे सारी चीज़ देखेंगे। और ब्राउजर पे मैनेज कर सकते हैं। और दूसरा जो तरीका है वो है सर्वर साइड। हम लोग कार्ड को सर्वर पे मैनेज कर सकते हैं। मतलब ये जो सर्वर पे मैनेज होगा that means हम डेटाबेस में टेबल बना के स्टोर कर सकते हैं, या फिर डेटाबेस पे कोई वेरिएबल बना के उसके अंदर हम लिस्ट ऑफ प्रोडक्ट स्टोर कर सकते हैं। सो, हमारे पास दो तरीके हैं कार्ड को हैंडल करने के लिए, या तो हम क्लाइंट साइड पे मैनेज करें और या तो हम सर्वर साइड पे मैनेज करें, ठीक है। जब चेकआउट करेगा बंदा तब जाके हम लोग सर्वर साइड पे ले जाएंगे उसको। तो डिपेंड करता है आप कार्ड को कैसे मैनेज करते हो, क्लाइंट साइड के सर्वर साइड। अगर आप क्लाइंट साइड पे मैनेज करते हो तो आपको javascript को यूज़ करना पड़ेगा। जैसे हम लोग को पता है क्लाइंट साइड मतलब ब्राउजर पे जो एग्जीक्यूट होती है वो javascript एग्जीक्यूट होती है। सो हम लोग को ये पूरा का पूरा जो भी काम है वो javascript की हेल्प से करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप सर्वर साइड पे मैनेज करते हो तो यूजिंग सर्वर साइड प्रोग्राम आपको जो भी मैनेजमेंट होगा वो आपके सर्वर साइड प्रोग्राम की हेल्प से होगा। और हम लोग के केस में है वो जावा, तो हम लोग जावा यूज़ करेंगे। अदरवाइज बैकएंड में कोई दूसरा लैंग्वेज अगर आप लोग यूज़ कर रहे होते तो यहाँ पे दूसरी चीज़ यूज़ करते।
अब जो सर्वर साइड पे जो दूसरा तरीका है, सर्वर साइड पे अगर आप कार्ट मैनेज करते हो फिर भी आपको क्लाइंट साइड पे वो सेंड करना होगा in the form of HTML। तो आपको दिखाना तो HTML की हेल्प से पड़ेगा, बट जो कार्ड आप मैनेज करोगे वो आप क्लाइंट साइड पे javascript से मैनेज कर सकते हो या फिर सर्वर साइड पे आप अपने सर्वर साइड प्रोग्राम की हेल्प से मैनेज कर सकते हो। बट हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे क्लाइंट साइड। क्लाइंट साइड क्यों यूज़ करेंगे? क्लाइंट साइड यूज़ करने में आपके सर्वर पे ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा। हर बार जब भी कोई कार्ड में प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऐड होगा तो आपके सर्वर पर रिक्वेस्ट नहीं जाएगी, क्लाइंट पे ही सब कुछ मैनेज होता रहेगा। जब वो चेकआउट करेगा तब जाके सारे प्रोडक्ट्स जो उसने बाय किए वो आपके क्लाइंट साइड पे, क्लाइंट साइड से सर्वर साइड पे आप सबमिट करा सकते हो कि भैया ये ये प्रोडक्ट्स चेकआउट हो गए हैं, ये ये प्रोडक्ट्स आप देख लो, ऑर्डर मैनेज कर लो, ठीक है। तो हम लोग बेसिकली यूज करेंगे क्लाइंट साइड। बाद में अगर आप लोग की रिक्वेस्ट आई तो हम सर्वर साइड बता देंगे, बट अभी हम लोग यूज करने वाले क्लाइंट साइड, ठीक है। तो क्लाइंट साइड पे स्टोर करने के लिए प्रोडक्ट्स, मतलब डेटा को स्टोर करने के लिए दो तरीके सबसे इंपॉर्टेंट है। हालांकि एक दो तरीके और होते हैं, बट दो तरीके सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला तरीका है लोकल स्टोरेज और दूसरा तरीका है लोकल सेशन, ठीक है। क्लाइंट साइड मतलब आपके ब्राउजर के अंदर, तो आपके ब्राउजर के अंदर जो आप डेटा स्टोर करोगे, दैट मीन्स जो भी आप प्रोडक्ट्स रखोगे वो दो तरीके से रख सकते हो, एक तो लोकल स्टोरेज की हेल्प से और एक लोकल सेशन की हेल्प से। अब हम लोग कौन सा यूज करें डिपेंड करेगा। सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि लोकल स्टोरेज है क्या। Local storage stores data with no expiration date and gets cleared only through JavaScript or clearing the browser कैसे locally stored data। तो लोकल स्टोरेज के अंदर आपने डेटा अगर कोई रख दिया तो ये अपने आप हटेगा नहीं, अपने आप डिलीट नहीं होगा। ये तभी डिलीट हो सकता है या तो हम लोग javascript से डिलीट करें या हम लोग ब्राउजर का कैशे खुद से मैनुअली डिलीट करें, तभी जाके ये डिलीट होगा, अदरवाइज डेटा स्टोर डिलीट नहीं होगा अगर आपने वो डेटा लोकल स्टोरेज के अंदर स्टोर किया हुआ है उस केस में। सो, अगर हम लोग ये वाला वेरिएबल यूज़ करते हैं लोकल स्टोरेज, तो आप निश्चिंत रहिए इसके अंदर डेटा एक बार आपने कार्ड रख दिया है तो जब तक ब्राउज़र खुद कैसे आप क्लियर नहीं करोगे या फिर आप javascript की हेल्प से इसको हटाओगे नहीं तब तक डिलीट नहीं होगा। दैट मीन्स वो कार्ड में जितने प्रोडक्ट्स आपने ऐड किए होंगे वो प्रोडक्ट्स ऐड होते रहेंगे। बट इन केस आपने यूज़ किया है लोकल सेशन, इस केस में local session object store data only for a particular session, meaning that the data is stored until the browser is closed. तो इसमें क्या होगा, अगर आपने लोकल स्टोरेज में अगर आपने प्रोडक्ट्स को रख दिया है उस केस में होगा क्या कि डेटा जो स्टोर होगा वो जब तक स्टोर होगा जब तक आपका ब्राउजर ओपन रहेगा। आपने कोई डेटा स्टोर किया और ब्राउजर बंद किया तो लोकल सेशन ऑब्जेक्ट से आपका डेटा हट जाएगा। सो, ये पर्टिकुलर सेशन के लिए, तो अगर आप चाहते हो कि भैया कार्ड जब तक रहे जब तक ब्राउजर क्लोज ना करे, जैसे क्लोज करे कार्ड हट जाए, तो आप लोकल सेशन यूज करोगे।
आप चाहते हो कि जो डेटा है वो आपका स्टोर रहे परमानेंटली जब तक खुद से आप मैनुअली javascript से डेटा को क्लियर ना करा दो, तो आप यूज करोगे लोकल स्टोरेज। तो यहाँ पे दोनों का यूज करने का तरीका सेम है, बस कॉन्सेप्ट्स अलग-अलग थे। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, दोनों मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिए। हम लोग यूज करने वाले हैं लोकल स्टोरेज। लोकल स्टोरेज मतलब हम चाहते हैं कि ब्राउजर क्लोज भी कर दो तब भी हमारा डेटा क्या रहे, स्टोर रहे, ठीक है। तो देखते हैं कैसे लोकल स्टोरेज हम लोग यूज करेंगे। सो आप लोकल स्टोरेज एक ऑब्जेक्ट है जो कि विंडो के पास है। सो आप window dot local storage use कर सकते हो या डायरेक्ट आप लोकल स्टोरेज भी अपने javascript के अंदर यूज कर सकते हो। अभी मैं आपको यूज करके भी दिखाऊंगा, ठीक है, कैसे प्रोडक्ट्स वगैरह रखोगे, सारी चीजें मैं कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा, ठीक है। सो लोकल स्टोरेज कैसे यूज करेंगे, ध्यान से देखिए। दो चीज इंपॉर्टेंट है। लोकल स्टोरेज में डेटा कैसे आप सेट करते हो, ठीक है, how to set the data, और एक चीज इंपॉर्टेंट है how to get the data, how to fetch the data, ठीक है। सो अगर आपको सेट करना आ गया और how to fetch the data, set और फेच या सेट और गेट करना आ गया, तो आप क्या कर सकते हो, कोई भी डेटा स्टोर कर सकते हो। सपोज आपको प्रोडक्ट ऐड करने हैं, सो आप सेट कर लोगे, आपको प्रोडक्ट निकालने हैं तो आप फेच कर लोगे। तो सेट करने के लिए सिंपली आपको लिखना होगा local storage dot set item और अपनी की वैल्यू देनी होगी। सो हमेशा की वैल्यू पेयर के फॉर्म में डेटा स्टोर होगा इसके अंदर, इसी याद रखिएगा। की वैल्यू पेयर मतलब नेम वैल्यू पेयर, मतलब जैसे नाम फर्स्ट नेम हो सकता है, अ, नाम जैसे मैंने लिया नाम राम हो गया और उसका एड्रेस दिस हो गया। सो आपको की वैल्यू पेयर बना के ही रखना है, जैसे हम लोग हैश सेट या फिर, अ, डिक्शनरीज वगैरह में रखते थे, ठीक है। अगर आपको गेट करना होगा सो आपको क्या करना पड़ेगा, local storage dot get item और आपको की पास करनी होगी। सो होगा क्या, जैसे ही आपने यहाँ पे की पास की है तो ये क्या करेगा, ये आपको वैल्यू रिटर्न कर देगा। सो आप क्या करोगे, local storage dot set item key value pass करोगे। जब गेट करना होगा तो आप local storage dot get item और अपनी की दोगे और वो आपको वैल्यू रिटर्न कर देगा। सो इस तरीके से डेटा सेट करते हैं लोकल स्टोरेज के अंदर। एग्जैक्टली सेम तरीके से आप लोकल सेशन के अंदर भी डेटा को सेव कर सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इसमें स्ट्रिंग जो की होगी वो भी स्ट्रिंग होगी, वैल्यू होगी वो भी स्ट्रिंग होगी। सो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले डेटा को कन्वर्ट करना होगा स्ट्रिंग में, तब जाके की वैल्यू पेयर जो भी है दोनों स्ट्रिंग में है। तो ये चीज इंपॉर्टेंट है, ये चीज ध्यान रखिएगा। हम लोग भी क्या करेंगे, स्ट्रिंग में कन्वर्ट करेंगे। जब भी सपोज आपको एरे स्टोर करनी है सो हम लोग एरे को स्ट्रिंग में चेंज कर लेंगे, या ऑब्जेक्ट स्टोर करना है तो ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग में चेंज कर लेंगे, फिर जाके स्टोर करेंगे। जब मुझे मिलेगा तो तब भी मुझे क्या मिलेगा, स्ट्रिंग मिलेगा। थोड़ा सा इसका प्रैक्टिकल कर लेते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, इसका, इसको इंप्लीमेंट करेंगे अपने प्रोग्राम के, अपने प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। सो हम लोग आ जाते हैं ब्राउजर पे और यहाँ पे हमने, हम लोग क्या करेंगे, एक नया टैब ओपन करेंगे और सिंपली ब्राउजर, ब्राउजर की चीज़ें मतलब कंसोल एक्सेस करने के लिए सिंपली आप क्या करोगे, राइट क्लिक कर लोगे और यहाँ पे इंस्पेक्ट करोगे, ठीक है। इंस्पेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद सिंपली यहाँ पे कंसोल का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर लेंगे। अब हम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं क्या ये सेशन, ये जो हम लोगों ने पढ़ा है ये सब कुछ सही है कि नहीं है। सो हम लोग क्या करेंगे, अगर मैं यहाँ पे टाइप करना स्टार्ट करूँ लोकल, तो आप देखोगे यहाँ पे लोकल स्टोरेज का एक वेरिएबल आ रहा है, दैट मीन्स ये ऑब्जेक्ट है, इसके अंदर हम डेटा स्टोर कर सकते हैं। सो हम लोग लोकल स्टोरेज, ठीक है, स्टोरेज यूज कर सकते हैं यहाँ पे स्टोरेज, और प्रिंट करेंगे तो अभी देखो स्टोरेज की लेंथ जीरो है, दैट मीन्स हम लोग यहाँ पे अभी तक किसी, अभी हम लोगों ने अभी तक यहाँ पे कोई भी आइटम ऐड नहीं किया। सो आइटम को ऐड करने के लिए सिंपली यही वाला तरीका है, local storage dot set item करते हैं जरा, हम लोग लिखेंगे local storage dot set item और यहाँ पे आपको दो चीज पास करनी है, थोड़ा मैं फॉन्ट और बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे की देनी है, सो हम लिख देंगे फर्स्ट नेम, और फर्स्ट नेम में मैं यहाँ पे लिख दूंगा कोड विद Durgesh, ठीक है, और एंटर कर दूंगा। सो अब आपका ये जो नाम है वो ऐड हो चुका है कहाँ पे, स्टोरेज के अंदर, लोकल स्टोरेज के अंदर। अगर आपको फेच करना है सो आप पहले देख सकते हो लोकल स्टोरेज को डायरेक्ट प्रिंट करो तो आप देखोगे लोकल स्टोरेज में फर्स्ट नेम आ गया कोड विद Durgesh और लेंथ आ गया one, code with Durgesh length आ गया वन। अगर आपको एक नाम और ऐड करना है लास्ट नेम, सो आप क्या कर सकते हो, simply local storage dot set item और फिर से आप की पास कर सकते हो। सपोज आपने कहा कि विच, या ऐसा कर सकते हो प्लेटफॉर्म, और प्लेटफॉर्म पे आपने डाल दिया यूट्यूब, यूट्यूब, और फिर आपने एंटर कर दिया। फिर अगर आप लोकल स्टोरेज सेट करोगे, देखोगे तो आप देखो इसकी लेंथ दो हो गई, और अगर आप इसके अंदर देखते हो तो आपका डेटा दो डेटा मिलेगा, एक फर्स्ट नेम और एक प्लेटफॉर्म, ठीक है। सो अब आप क्या कर सकते हो, अब आप चेक कर सकते हो कि कितने, सपोज आपको देखना है कितने, इसमें कितने आइटम्स स्टोर्ड हैं, तो आप लिख सकते हो लोकल स्टोरेज डॉट लेंथ। अभी आपने देखा, प्रिंट कर दोगे तो बता देगा दो आइटम है। अगर आपको पर्टिकुलर आइटम चाहिए तो आपको की याद होनी चाहिए। सपोज आपको चाहिए फर्स्ट नेम, तो आप लिख सकते हो local storage dot first name direct भी यूज कर सकते हो, बट सबसे बढ़िया तरीका आप गेट आइटम यूज करो और यहाँ पे आप फर्स्ट नेम यूज करो, एंटर कर दो तो आपको फर्स्ट नेम मिल जाएगा, और local storage dot get item और आप यहाँ पे प्लेटफॉर्म दे दोगे तो आपको आपको प्लेटफॉर्म की वैल्यू यूट्यूब मिल जाएगी। तो इस तरीके से आप डेटा को क्या करोगे, सेट करोगे और गेट करोगे। और मोस्टली कार्ड में हम लोग को क्या करना होता है, डेटा को ही सेट करना होता है, गेट करना होता है। तो ये सारी चीजें कैसे डेटा को सेट करना है, कैसे डेटा को गेट करना है, ये सब हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। अभी हम लोगों ने लोकल स्टोरेज का कॉन्सेप्ट सीखा और एक ओवरऑल आइडिया सीखा कि हम लोग कैसे कार्ड को स्टोर करेंगे सर्वर साइड पे या फिर क्लाइंट साइड पे। सर्वर साइड पे अगर करेंगे तो कैसे करेंगे, क्लाइंट साइड पे करेंगे तो हम लोग के पास दो ऑप्शन है जिसमें हम लोग ने लोकल स्टोरेज चूज किया। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग कार्ड कार्ड बनाएंगे और देखेंगे कैसे हम लोग को ऐड करना है। सो, तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय।